नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ हमारे भारतिय आयुर्वेद में बताये हुए ऐसे तीन काम जो आपको सुबसुबस नान करने के बाद यानि कि सुबसुबस नहाने के बाद बिलकुल भी नहीं करने चाहिए और अब भूल कर भी उन म कोई भी बड़ी बिमारी हो सकती है तो आज की इस वीडियो को आप पूरा अवश्य देखे तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को सो नमस्कार दोस्तो मेर नमे सोपनिल और आप देख रहे है आपका ही यूटूब चाइनल ओल इन्फो अपडेट सबसे पहला जो काम है वो कौनसा है दोस्तो कि नींद लेना यानि कि सोना तो बहुत सरे लोगों को एक ऐसी गंदी आदत होती है कि वो सुबसुब नहाने के बाद फिर से सोते है तो अगर आपको ऐसी आदत है कि आप सुबसुब नहाने के बाद फिर से सोते हो तो आप इस आदत को इसा बताया गया है कि अगर आप नहाने के बाद फिर से सोते हो तो आप अपने जीवन में कभी भी सफल नहीं बन सकते और अगर आप सुबसुब नहाने के बाद फिर से सोते हो तो आप कभी भी सकारत्मक उर्जा मैसुस नहीं करोगे और आपका स्वभाव आलसी रहेगा तो तो आप इस काम को ध्यान में रखे और अब कभी भी सुबसुब नहाने के बाद नींद ना ले चोद दूसरा काम है वह कौनसा है दोस्तो की धुम्रपान अत्वा मध्यपान यानि की स्मोकिंग एंड ड्रिंकिंग तो अगर आपको बीडी, सिगरेट या फिर शराब ऐसे गंदेपादर्दो की आदत है तो आप कभी भी सुबसुब नहाने के बाद ऐसे गंदेपादर्दो का सेवन गलती से भी ना करे क्योंकि दोस्तो हमारे ग्रंतों में ऐसा बताया गया है कि अगर आप सुबसुब धुम्रपान अत्वा मध्यपान करते हो तो ऐसा करने से आपका स्वास्थ बिगर सकता है और आपको कभी भी कोई भी बड़ी बिमारी हो सकती है तो आप इस बात को ध्यान में रखे और अब सुबसुब यानि कि सुबसुब नहाने के बाद धुम्रपान अत्वा मध्यपान गलती से भी ना करे चोद तीसरा काम है वो कौनसा है दोस्तों कि नाश्टा करना जी हाँ दोस्तों आपको सुनने में तो थोड़ा सा गलत लग रहा होगा पर दोस्तों आयोरवेद में ऐसा बताया गया है कि आपको सुबसुब नहाने के बाद तुरंत नाश्टा नहीं करना चाहिए क्योंकि दोस्तो अगर आप सुबसुब नहाने के बाद तुरंत नाश्टा करते हो तो ऐसा करने से आप जो खा रहे हो वो चीज आपके शरीर को पूरी तरह से नहीं लगती है और आपको कभी भी कोई भी बड़ी बिमारी हो सकती है यानि कि आपका जो स्वास्त है वो बिगर सकता है तो आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि आपको सुबसुब नहाने के बाद कम से कम पाच या दस मिनिट रुकना है और उसके बाद आपको नाश्टा करना है क्योंकि दोस्तो आयोरवेद में ऐसा ही बताया है अगर आप सुबसुब नहाने के बाद तुरंत नाश् इससे आपका स्वास्ता बिगड़ सकता है तो आप इस बात को ध्यान में रखिए